आपका फिर स्वागत है हमारे इस YouTube channel में। चलिए दोस्तों, आज दो इम्पोर्टेंट न्यूज़ लेकर आए हैं, दो बहुत ही बड़ी इम्पोर्टेंट खबर है ये। तो हम पहली न्यूज़ की ओर चलते हैं, फिर दूसरी न्यूज़ की ओर चलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। दिनांक 10/3/2022 को इंदौर में मध्य प्रदेश सर्कल का सर्कल सम्मेलन आयोजित किया गया था। सम्मेलन में लगभग 225 प्रतिनिधियों ने भाग लिया। सम्मेलन की शुरुआत ध्वजारोहण से हुई। कॉम BS मंडल अध्यक्ष रघुवंशी ने ध्वजारोहण किया। कॉमरेड अनिमेश मित्रा अध्यक्ष ने BSNL EU का लाल झंडा फहराया। कॉम अंचल सचिव प्रकाश शर्मा ने सभी का स्वागत किया। कॉमरेड अनिमेश मित्रा अध्यक्ष ने उद्घाटन भाषण दिया। उद्घाटन सत्र को Shri Satyanand Rajhans CGM MP circle, Shri RM Rawat PGM Ujjain ने संबोधित किया। सर्कल सचिव द्वारा प्रस्तुत गतिविधियों पर रिपोर्ट के आधार पर 25 प्रतिनिधियों ने विचार विमर्श में भाग लिया। पदाधिकारियों का चुनाव सर्वसम्मति से हुआ। सम्मेलन ने मध्य प्रदेश सर्कल में आम हड़ताल को एक शानदार सफलता बनाने का फैसला किया। हम वहीं दोस्तों दूसरी न्यूज़ की बात करें तो SNATTA ने आगामी JTO LIC के लिए पर्याप्त रिक्तियों को सुनिश्चित करने के लिए ज्वलंत समस्या सहित मुद्दों के समाधान की मांग करते हुए 14/3/2022 को प्रदर्शन आयोजित करने और ज्ञापन प्रस्तुत करने के लिए नोटिस जारी किया है। BSNL EU इस मांग को पूरी तरह से समर्थन करता है। इसीलिए GS BSNLEU ने आज Com.Suresh Kumar GS SNATTA को पत्र लिखकर सूचित किया है कि BSNLEU के नेता और सदस्य 14/3/2022 को आयोजित होने वाले SNTTA के कार्यक्रम में भाग लेंगे, यानी SNATTA के कार्यक्रम में भाग लेंगे। CHQ सभी सर्कल और जिला सचिवों से हमारे सदस्यों के साथ SNATTA के कार्यक्रम में भाग लेने का आह्वान करता है। तो दोस्तों 14/3/2022 को होने वाले सम्मेलन में BSNL EU ने भी सहमति दे दी है और उनके भी सदस्य इस कार्यक्रम में भाग लेंगे, इस आंदोलन में भाग लेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये न्यूज़ ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।